बात करेंगे South Africa और Windisch के बीच में होने वाले 3rd और final T20 मैच के बारे में पहले T20 मैच को जीता Windisch की टीम ने, 2nd को जीता South Africa की टीम लेकिन दोनों Centurion में मैच हुआ था ये Johannesburg में मैच होने वाला है, अलग result आपको देखने को मिलेगा, अलग तरीके का venue है सारा कुछ मैं आपके लिए लेकर के आए हूँ, इसके पहले जो 2 T20 मैच हुआ था, उसमें हमने अल्ट्रा क्लिंसिप किया था, आपने विनिंग अभी तक नहीं देखी है टेलिग्राम चैनल का लिंक विडियो के नीचे डिस्क्रिप्सम बॉक्स में है, वहाँ से जा करके देख सकते हो सबसे पहले इस मैच के अगर में बास करो तो, वांडरर से श्टेडियम जॉहानसबर्ग में ये मैच होने वाला है तो सबसे पहला हमारा काम होता है वैदर रिपोर्ट देखना यहाँ आपर देख सकते हो, रेन के बिल्कुल भी चांसेच नहीं है तो हम अपने प्रेडिक्सन को अब कंटिन्यू कर सकते हैं यहाँ पर रिसेंट मैंने चार मैचेज लिखे हुए क्या कुछ हुआ है इंटरनेस्टल मैच हो रहा है तो इंटरनेस्टल का ही हम देखेंगे आपर साथ अफरिका टी-20 बगर का देखने की जिरुवत आपको नहीं है यहाँ पर 140 बनाया पाकिस्तान ने साथ अफरिका ने मात्र 14 ओवर में 141 बना लिया यानि इससे एक अंदाज़ा लगाया जा सकता है एक बैटिंग पिच है 9 विकेट लिया पेसर ने पहले इनिंग में 7 विकेट दूसरे में 2 विकेट पेसर ने लिया तीन विकेट लिया, इस्पिनर ने पहले इनिंग में एक और दूसरे में दो इए, आप देख ले न, इससे अपने को उतना बेनफिट नहीं मिलता है 188 पर है साथ अफरिका ने, पाकिस्तान ने इसको चेस कर लिया, यानि एक पैटिंग पिच है आठ विकेट पेसर ने और चार विकेट स्पिनर ने लिया, औस्ट्रेलिया ने 196 बनाया और साथ अफरिका की टीम 89 पे ओल आउट हो गई तो ये कुछ अलग रिजल्ट अपने को देखने को मिला, कि सेकंड इनिंग में इतना खराब परफॉर्मेंस हुआ यहाँ पे 6 विकेट पेसर ने और 9 विकेट स्पिनर ने लिया था 198 बनाया है साथ अफरिका ने, स्रिलंका की टीम 137 पे ही ओल आउट हो गई, 9 विकेट पेसर और 2 विकेट स्पिनर तो इससे देख करके एक तो हमको अंदाजा लग जाता है, कि यहाँ पे एक अगर बड़ी टीम के वीचे मुकाबला होता है तो आसानी से 180 प्लस भी चेस हो जाता है, लेकिन जब जो बराबर के टीम नहीं होती है वहाँ पे चेस करना मुश्किल होगा अगर पहले बेटिंग करते हुए टीम 180 प्लस बनाती है वैसे आपने इन चारों में देखा कि यह वाला यह वाला बãyting सेकंड करने वाले टीम ने जीता यह वाला और यह वाला बैटिंग फर्ष्ट करने वाले टीम ने जीता बैटिंग first करो चाहे बैटिंग second करो दोनों में ही बैटिंग अच्छी हो सकती है प्लस Pacers को जादा मरत मिलती है यहाँ पे Spinner ने ज्यादा विकेट लिये थे तो यह बाद आपको clear हो गए साथवरिका विंडीज का last के 5 मैच का result आप देख सकते हो क्या हुआ है वैसे इस सिरिज पर आप जाओ इस सिरिज का मैंने आपको अरड़ी बता दिया अब डिरेक्ली आते हैं प्लेंग अलाइमन के तरफ उसके पहले मैं विनिंग आपको दिखा देता हूँ यहां पर फर्स्टी 20 का result हमारा देखना हमने ज्यादा कॉंटेश ज्याइन नहीं किये थे पहले टी 20 में चार कॉंटेश ने ज्याइन किये थे जिसमें विंडीज के टीम ने तीन विकेट से मैच को जीता था जिसमें रेन होती है और प्लस हमको यह भी चांस होता है कि सेकंड इनिंग में भी रेन हो सकती वैसे हुई नहीं थी 11 ओवर का मैच हुआ था दोनों इनिंग में 11 ओवर हुए थे तो इस तरीके से हमने यहाँ पर टीम बनाई थी और यहाँ पर खास बात क्या है हमने कुईंटन डिकॉक को नहीं लिया था उसकी भी मैं वज़ज बता देता हूँ कुछ ऐसे अप्लिकेसन होते हैं जहां कि 13 सेकंड पहले ही पता लग जाता है कि पहली बॉल में क्या हुआ है तो कुईंटन डिकॉक आपको पता है पहली बॉल में कैच आउट हो गए थे तो इसलिए हमने उनको लिया भी था कैप्टेन भी बनाया था उस बाज में यह यह आउट हो चुगे हैं तो आपको क्विकली चेंज करना होता है एडिट मोड में लास सेकंड तक टीम को रखना पड़ता है ताकि आप एडिट रखबाएं एडिट कर पाएं तो इस तरीके से मैंने यह चीज़े की थी इसके बाद सेकंड टी 20 का रिजल्ट मैं आपको दिख नहीं की है तो कई बारा सा होता है बीजी सेड्यल की वज़े से मिस हो जाता है मैं आपको टीम दिखा देता हूं इसमें हमने 32,000 के एक लाग 10,000 की विनिंग 77,000 का प्रॉफिट हमने कमाया एंड यहां पर देख सकते हो यह मैंबर्स की विनिंग थी यह वाला मैच है इन्हो एक ड्रीम 11 एकाउंट रहता है इससे आपको कभी भी लॉस नहीं होगा उसके लिए मैं एक विडियो बनाऊंगा तो अभी IPL में हम लोग इस तरीके से करने वाल है ठीक किसी-किसी मैच में हर मैच में नहीं तो मैं आपको बताऊंगा यहां पर देख सकते हो तो यहां पर तीम को कॉमिनेशन आप देखोगे जोनासन चाल्सकों लिया यह नहीं था बहुत सारे लोगों ने आपोनेंट्स के पास तो थे लिय नहीं हमने लिया ता तो यह जो तीन प्ल performance की कई बार जरूरत नहीं पड़ती जैसे कल आपने पाकिस्तान और अफगानिस्तान वाला match देखा होगा हमारा team combination telegram पे आ करके देख लेना आपको पता लग जाएगा कि हमने दोनों ही match में अलग-अलग combination के साथ हम गए थे और आसानी से हमने ultra clean ship किया players की reticent form की बात कर लेते हैं क्या playing 11 रहेगी तो यहाँ पर देख सकते हो relay result flop जा रहे हैं बट इन्होंने PSL में अच्छा किया है तो यहाँ पर देख सकते हो बट यहाँ पर इस सीरिज में दोनों match में flop रहे हैं ठीक है पहले मैंने इनके बारे बताया है इनके बारे बताने के पीछे वज़य यह है कि यही आपकी win और loss का फासला तै करेंगे relay result इस match में बहुत कम लोग लेके आएंगे आपको इनको अपनी team में ले करके चलना ही चलना है important रहेंगे यहाँ पे इस venue पे इनका record बहुत अच्छा है Rija Hendricks से बात करें दोनों match में अच्छा performance किया यहाँ सुरुवात अच्छी की Degok तो century लगा के आ रहे हैं तो इनके बारे में क्या ही बताया जाए बाकि इनकी recent form आप यहाँ पे देख सकते हो Aiden Markram important ने balling batting दोनों से performance कर रहे है David Miller ने यहाँ 48 बनाया था last match में flop रहे थे अगर पहले batting आती हो तो इनको अपने team में ले सकते हो इसके लाग क्लास सेंग को grandling में try करना उतने important नहीं रहेंगे लेकिन ODI match में इन्होंने century लगाई थी आपको याद होगा इसी team के against में इसी series में Purnal की बात की जाए अच्छी balling करा रहे है डेथ होर में करा रहे है important रहेंगे Jensen ने भी अच्छी balling करा है तीन wicket लिया यह दोनों important रहेंगे मगाला last match में flop रहे काफी expensive रहे उसके पहले तीन wicket अठार रहन तो इनको भी try कर सकते हो यह भी डेथ होर में आते है Rabada को हमने last match में नहीं लिया था अगर आपने team हमारी देखी होगी जबकि Rabada important player हुआ करते है बट हमने किसी सोच की वज़े से किसी वज़े से हमने इनको नहीं लिया था वो हम कभी बताएंगे आपको prediction में अभी time की कमी है यहाँ पर अगर Taboris MC की बात की जाए तो 2 योगर किया था तो spinners को उतनी मदद यहाँ नहीं मिलती है centurion में भी मदद नहीं थी इसलिए हमने इनको preference कमी दिया है वैसे इनको हम generally ले करके चलते हैं और लिया भी था हमने wicket कई बार इनको मिल जाते है आप इनको ले सकते है अपने team में लेकिन Pacers को लोगे तो ही आपको ज़्यादा benefit मिलेगा प्लस यहाँ पर bench पे कुछ player है उनके recent form आपको दिख रही है यहाँ पर लुंगी नगेटी wicket लेस रहे थे last match जो खेले था बट जब भी खेलते हैं death war में आते हैं power play में भी आते हैं wicket चटकाते हैं उसके पहले fortune खेले थे कुछ खास नहीं किया है वैसे player काफी अच्छे है यह बट Pacers को जादा आपको तबज्जो देनी है अब आते हैं विंडीज की बात कर लेते हैं विंडीज की तरफ से Mayors important रहेंगे जैसा मैंने पिछले match में भी लिया था इस match में भी important है Braden King flop जा रहे हैं बट player अच्छे हैं इसके पहले का form देखो ODI में भी अच्छा गिया था Jonathan Charles आपके मश्ट पिक रहेंगे एक 108 बनाया था Nicholas पूरन form में नहीं है इसलिए इंको अभी फिलाल के लिए आप नहीं भी ले सकते हो बट आपको पता है कि क्या कुछ कर सकते हैं Robin Powell हर match में अच्छा कर रहे है यहां 43 यहां पे विकेट भी लिया इन्होंने यह और 28 रफ मनाया है important है Romarius F8 का यह वही हाल है यहां से बैटिंग से किया है कभी बॉलिंग से करते हैं प्लेयर काफी अच्छे हैं यूजफुल प्लेयर है ऐसे All-Longer रहे बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट देंगे और Windy's का विकेट तो गिरेगा ही Odin Smith का यह वही है मैंने आपको बताया है एक ओवर करेंगे तो भी विकेट मिलता है दो ओवर करते हैं तो भी विकेट मिलता है तो यह सारी चीज़े है आर रैफर की बात कीज़े ग्रैड लिंग में ट्राइ कर रहा है वैसे CPL में बहुत बड़ा नाम है बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं बट मौका तो मिलना चाहिए लाज टोर में चार ओवर किया था बट बैटिंग तो आई नहीं पॉर्टरेल को इस मैच में हमने लिया था आपने देखी होगी हमारे टीम दोविकेट लिया था यहाँ हमने इंको नहीं लिया था किसी वज़े से ए मने नहीं लिया था तो हर मैच में, सिच्वेशन में अगर रें इंटरप्टेड मैच है या बीस ओवर का हो रहा है तो सम्में टीम बनाने के तरीका अलग होता है इसलिए हम लोग फैंटेसी की फिल्ड में बेश्ट है यहाँ पर देख सकते हो बेंच बेतने प्लेयर है देख ले न अलजारी जोसे फिलेंगे तो इंपोर्टन रहेंगे पॉइल रिजा हैंटरिक से यहाँ पे इन दोनों में से किसी एक कॉप ट्राइए कर सकते है बाकि कोई भी अच्छा उप्सन नहीं है मार्करमों मेर्स को तो आपको लेना है लेना एक प्लेयर अभी मैंने नहीं लिया है तो यहाँ पे सेफट का उप्सन है होल्डर का उप्सन है जैंसन का उप्सन है जो आपको पसंद हो आप ले लेना यहाँ पर अगर बात किजा उससे कोई खास फरक वैसे पढ़ने वाला नहीं है परनेल मगाला ओडियनिस में यह तीन आपको लेकर चलना है तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे टीम बनाई है कैप्टन वाइस कैप्टन की बात कीजा है डिकॉक, जाल्स, इसके अलावा रॉवन, पॉविल यह सभी अच्छी फॉर्म में, रिजा, हैंड्रिक्स इन सभी को बना सकते है, बैटिंग पीछ है तो यहाँ पे बैट्समेन सभी फॉर्म में भी है तो बॉलर को बनाने से अच्छा है कि किसी बैट्समेन को बनाओ 30-40 रम भी बना देंगे तो आपका काम हो जाएगा यहाँ पे एक जो सबसे बेश्ट पिक है, वो है मारक रम क्योंकि यह बॉलिंग बैटिंग डौन दो परफॉर्मेंस करेंगे सामने वाले टीम में लेफ्ट हैं तो यह आउफ्समिन कराते हैं तो सामने सुर्वाती ओबर में ही आ सकते हैं मेर साते हैं, लेफ्ट हैं टॉप ओडर में, तो आपके लिए important है Indian Premier League के start होने में बस 4-5 दिन रहे गए, आज है 28 4-5 दिन में नहीं रहे गए, 3 दिन में ही हो जाएगा 4 दिन आप कह सकते हो 4 दिन में आपको IPL देखने को मिलेगा यह हमारा WhatsApp नमबर है 914-0233-474 और अगर आप loss में हो तो आप हमसे member से फिले सकते हो बहुत कम spot हमने फिर से announce किया है बहुत ही limited होता है और charges अब तो बढ़ चुके हैं हमने करीब 3 हफते पहले ही package announce कर दिया था members की winning आपने नहीं देखिए यह लाख रुपए की winning देख सकते हो हमारे channel पर ही IPL start होने के पहले ही वो इतना profit कमा चुके है कि आप जिसके बारे में सोच भी नहीं सकते हो 3 हफते पहले हमने announce किया था और जिन्होंने time के पहले package ले लिया वो team भी हमने देना start कर दिया था तो आप क्यों late कर रहे हो एक एक करके आप matches को miss कर रहे हो वैसे paid membership देने से हमको एक रुपए का benefit नहीं होता है यह आप के लिए ही किया गया है तो अगर आप अपने losses को recover करना चाहते हो बड़ी winning करना चाहते हो तो आप हमसे package ले सकते हो otherwise prediction के वीडियो आते रहेंगे हर match के आएंगे उसको देख करके भी आप team मना सकते हो जैसे भी आपके इच्छा है तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही आपका होश्च दो संकुरी signing out बाबाई